नीतीश और मोदी की मुलाकात के क्या मायने हैं, इस पर सीधा समझने के लिए हम बात करते हैं JDU के प्रवक्ता नीरज सिंह से। ये जो नीतीश और मोदी की मुलाकात डेढ़ साल बाद हुई है, इसको लेकर के कई सवाल उठ रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि nitish kumar और मोदी की मुलाकात अब आगे रंग लाएगी।
इंडिया गठबंधन बनने के बाद भारतीय जनता पार्टी और उसके कुनबे में परेशानी है। माननीय Nitish Kumar जी प्रोटोकॉल के तहत महामहिम राष्ट्रपति के निमंत्रण पर वहां गए और Nitish Kumar जी को संयुक्त राष्ट्र संघ ने क्लाइमेट लीडर कहा है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। तो स्वाभाविक है अमेरिका के राष्ट्रपति से उनकी मुलाकात अगर होती है और इस फोटो को शेयर करना और साथ ही साथ नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय जो माननीय Nitish Kumar जी की कार्य क्षमता के बदौलत वो पुनर्जीवित हुआ, अब इस संबंध में राजनीतिक कयास लगाने लगे, लगाए जाने लगे। इसका कोई भी राजनीति में जिसको कहते हैं कि महत्वपूर्ण कारक कहीं से नजर नहीं आता है।
ये तो बात आप कह रहे हैं, पर सवाल ये उठ रहा है कि आप इंडिया की बात कर रहे हैं, लेकिन इंडिया गठबंधन में कांग्रेस है, कांग्रेस का तो कोई मुख्यमंत्री नज़र नहीं आया, उनके लोग नज़र नहीं आए, उन लोगों ने एक तरह से कहा कि ये गलत हुआ है, उनके नेता को नहीं बुलाया गया है।
नहीं नहीं, बिल्कुल इंडिया घट जो गठबंधन के घटक दल हैं उसके सर्वानुमति कोई बैठक के तहत तो यह फैसला हुआ नहीं था। राज्य के मुख्यमंत्री के नाते माननीय Nitish Kumar जी गए।
मुख्यमंत्री के नाते तो कई ऐसे मौके आए हैं जिसमें जाना होता है, जब प्रेसिडेंट खुद चुनी गई थी उस समय में भी भोज हुआ था, उस समय नहीं गए। नीति आयोग की बैठक होती है उसमें भी नहीं जाते हैं।
नहीं देखिए, ये यह पूरे दुनिया के अंदर में जी ट्वेंटी देश जिसकी पॉलिटिकल मार्केटिंग हालांकि हो रही है, इसका कोई निहितार्थ नहीं है। इसके पहले श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने गुटनिरपेक्ष सम्मेलन किया एक सौ इकसठ देशों का, यही तो अठारह देशों का हुआ। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी का जाना और उसको राजनीति से जोड़ा जाना, ये हमको लगता है कहीं से न्याय संगत नहीं है। महत्वपूर्ण कारक यह है कि भारतीय जनता पार्टी के माननीय मुख्यमंत्री थे जिनको ये सम्मान नहीं मिला जो Nitish Kumar जी को सम्मान मिला, चूंकि क्लाइमेट लीडर Nitish Kumar जी हैं।
पर यह भी कहा जा रहा है कि राहुल गांधी को लगातार लालू यादव वो आगे बढ़ा रहे हैं, कह रहे हैं कि दूल्हा बनिए, आगे आगे बढ़िए, आपके साथ हम लोग हैं, बाराती हैं। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि आपके नेता को कहीं ना कहीं छोटा किया जा रहा है?
माननीय Nitish Kumar जी इस देश के प्रथम विपक्षी नेता हैं जिन्होंने यह सार्वजनिक मंतव्य दिया था जब तीसरे मोर्चे की कवायद हुई थी कि कांग्रेस के बगैर विपक्षी एकता की कल्पना नहीं की जा सकती है।
तो क्या आप लोग भी राहुल गांधी को प्रधानमंत्री मानने को तैयार हैं?
प्रधानमंत्री का उम्मीदवार कहा भी तो घोषणा हुआ इंडिया के रूप में और इंडिया जीतेगा, यह लक्ष्य तय किया गया है। लेकिन तीसरे मोर्चे की तो कवायद को रिजेक्ट इन्होंने ही पहले किया था कि तीसरा मोर्चा क्या मतलब है, कांग्रेस को इंक्लूड करके अपोजिशन यूनिटी की बात हो, और उनकी पहल रंग भी लाई है।
आपने सुना, सीधे तौर पर ना बीजेपी पर, ना मोदी पर और ना ही इंडिया पर कुछ भी कहने से बचते नजर आ रहे हैं JDU के प्रवक्ता। हमारे सहयोगी शैलेश के साथ प्रकाश कुमार, ABP news, पटना।